नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा, यदि किसी भी कारणवश आपका ला, लापू नंबर जो है खो जाए, डैमेज हो जाए, मिसिंग हो जाए, दोस्तों यदि लापू नंबर आपके नाम पर नहीं है तो आप जो है अपने Jio Pos Plus का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को कैसे चेंज कराओगे बहुत ही आसान तरीके से। दोस्तों दोनों तरीके आज मैं बताने वाला हूं। जब लापू नंबर आपके पास मौजूद हो, यदि आप उसको चेंज करवाने चाहते हो तो वो कैसे चेंज होता है, और यदि आपका ला पर्सनल जो लापू नंबर है यदि वो खो जाए और वो आपके नाम पर नहीं है और आप उस सिम को नहीं निकलवा पाएंगे तो आप उसको कैसे निकलवाएंगे। तो दोस्तों दोनों प्रोसेस बताऊंगा मैं आज इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहें, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों फटाफट वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके जरूर बताना कि आज के वीडियो आपको कैसा लगा है। और यदि आपने अभी तक हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और ज्वाइन हो जाएं आप हमारी टेलीग्राम की फैमिली में भी। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ वो तरीका जब आपके पास लापू नंबर मौजूद हो और आप उसको चेंज करवाना चाहते हैं। तो दोस्तों ऐसे में क्या होता है कि ये ज़्यादातर रिटेलर जो है नहीं करवा पाते हैं, जिनकी दोस्तों जान पहचान होती है रिटेलर रिटेलर की डिस्ट्रीब्यूटर से, एफएससी से और यहाँ पर टीएमआरएम से। तो दोस्तों आप तभी आप इस काम को करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला जो प्रोसेस आता है, जैसे यहाँ आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बोलोगे कि सर हमें अपना जियो Jio Pos Plus का लापू नंबर जो है उसको चेंज कराना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपके जो डिस्ट्रीब्यूटर होंगे वो सिस्टम खोलेंगे और वहाँ पर जो आपकी आईडी है वहाँ पर दर्ज करेंगे। तो दोस्तों चेंज करने से पहले जो आपके पास मौजूद लापू नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी वहाँ पर दिया जाएगा और ओटीपी देने के बाद जो आप नंबर जो है नया उसमें जियो का दूसरा नंबर जो आप ऐड कराना चाहते हैं Jio Pos Plus में एक्टिवेशन ओटीपी या लोड ओटीपी के लिए, तो दोस्तों यहाँ पर जो है वो वहाँ पर दर्ज कर दिया जाता है। ये होता है वो तरीका जब आपके पास लापू नंबर मौजूद हो। अब दूसरा तरीका हम बताएंगे, यदि आपके पास लापू नंबर मौजूद नहीं है तो वो कैसे चेंज होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जो है आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर से, आरएम से, जो भी आपके एफएससी है उनसे रिक्वेस्ट करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर यही एक एक जो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि लापू नंबर मिसिंग हो गया या कहीं और पर इशू हो गया, यही मेरे एक सब्सक्राइबर के साथ हुआ जिनसे मेरा कॉन्टैक्ट हुआ व्हाट्सअप के जरिए। तो दोस्तों उन्होंने बताया कि यहाँ पर जो है मेरा लापू नंबर जो है मिसिंग हो गया, अब मैं अपने जियो पोज Jio Pos Plus के अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ का खास ध्यान रखें कि आप हमेशा अपने ही Jio Pos Plus में एड एजेंट बनकर दूसरे नंबर से एड एजेंट बनकर बने रहें। कभी दोस्तों क्या होता है कि यहाँ पर जो है मान लीजिए आपका लापू नंबर खो जाए या मिसिंग हो जाए या आप उसको निकलवा ना पाओ, तो दोस्तों आप अपनी जो एड एजेंट वाली आईडी है आप उससे काम कर सकते हो अपनी उसी आईडी में। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, क्योंकि नंबर जो है चेंज साथ के साथ नहीं हो पाता है, कहीं कहीं कभी कभी ऐसा भी होता है कि दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन भी लग जाते हैं और आपका काम नहीं हो पाता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मैं आपको बताऊं कि आपको करना क्या है। यदि आपके पास लापू नंबर मिसिंग हो चुका है, खो चुका है या गुम हो चुका है, तो उसके लिए आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर या आरएम से एक, एक टाइप करके आपको एक पत्र लिखना होगा, जो मैं आपको वीडियो के साइड में दिखा रहा हूँ। इस प्रकार से ये मेरे एक सब्सक्राइबर थे जिन्होंने मेरे पास भेजा कि सर मैंने इस प्रकार से ये पत्र लिखा है और यहाँ पर जो है ये पत्र जो है अपनी मोहर मार के, तो दोस्तों ये पत्र जो है आपको अपने जो भी आपके डिस्ट्रीब्यूटर हैं या आपके डिस्ट्रीब्यूटर हैं या आपके टीएम है टीएसएम है, उनको ये पत्र देना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इसको देख के वो चेक करते हैं कि हाँ रिटेलर सही है या किसी और की आईडी तो नहीं है, यहाँ पर कोई घपला तो नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है पूरा चेक करते हैं, आपके जो भी आपके टीएसएम होते हैं वो आपकी दुकान पर विजिट करते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि हाँ यही बंदा है, कोई और तो नहीं है। और जब दोस्तों ऐसा कंफर्म हो जाता है तो यहाँ पर जो है आपके जो, जो टीएसएम है, जो भी आपकी शॉप पर विजिट करते हैं, जो कंपनी की ओर से होते हैं, तो दोस्तों वो जो है आपके रजिस्टर नंबर को जो है चेंज कर देते हैं। तो दोस्तों ऐसे में जो है बहुत आसान तरीका तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो दोस्तों आप जो है चेंज करा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से यदि आपकी जान पहचान है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो को आप समझ गए होंगे। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है तो दोस्तों आप जरूर मुझे बताएं। दोस्तों चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।